नमस्कार, जोहार, प्रणाम। मेरा नाम विवेक है और Web Samachar 24x7 देख रहे हैं आप। इस खबर में हम बात करने वाले हैं ranchi lok sabha seat के सियासी समीकरण के बारे में कि आखिर क्या रहा है ranchi lok sabha seat का सियासी इतिहास और क्या बन रहा है समीकरण 2024 के लिए। तो आपको बता दें कि ranchi से पिछले दो बार के चुनावों की हम बात करें तो भाजपा ने जीत दर्ज की है। चाहे 2014 की बात करें तो रामटहल चौधरी जीते थे और 2019 में संजय सेठ जीते थे। तो भाजपा जो है वो इस सीट पर मजबूती बनाए हुए है, लेकिन हालांकि इस बार क्या सामाजिक समीकरण बन रहा है सभी की चर्चा इस खबर में हम करने वाले हैं। तो आपको बता दें कि ranchi सीट जो है वो एक तरह से हॉट सीट माना जाता है, इम्पोर्टेंट सीट माना जाता है, क्योंकि ranchi जो है वो झारखंड की राजधानी है। आपको बताते चले कि ranchi का जो सियासी इतिहास है वो कुछ इस तरह है। साल उन्नीस सौ बावन की बात करें तो साल उन्नीस सौ बावन के lok sabha chunav में ranchi पर पहली बार कांग्रेस के अब्दुल इब्राहिम जीते थे। उन्नीस सौ संतानवे में निर्दलीय प्रत्याशी मीनू मसानी ने जीत हासिल की थी। इसके बाद उन्नीस सौ सड़सठ और उन्नीस सौ इकहत्तर में उन्नीस सौ सड़सठ, उन्नीस सौ बासठ और उन्नीस सौ इकहत्तर में पीके घोष लगातार तीन बार lok sabha पहुंचे थे। उन्नीस सौ सतहत्तर में बीएलडी के रविंद्र वर्मा सांसद निर्वाचित हुए थे। उन्नीस सौ अस्सी और उन्नीस सौ चौरासी के में कांग्रेस के शिव प्रसाद साहू ने जीत दर्ज की थी। इसके बाद उन्नीस सौ उनासी की के चुनाव में जनता दल से सुबोधकांत सहाय सांसद चुने गए थे। ये ranchi सीट का जो है वो सियासी इतिहास है। आपको हमने बताया कि आखिर इतिहास में कब कब कौन-कौन सांसद चुने गए थे ranchi lok sabha seat से। अब हम आपको बता दें कि लगातार चार बार से बीजेपी का दबदबा बना हुआ है ranchi lok sabha seat पर। इसके बाद बीजेपी के टिकट पर उन्नीस सौ इक्यानवे, उन्नीस सौ छियानवे, उन्नीस सौ अंठानवे और उन्नीस सौ निन्यानवे में रामटहल चौधरी चार बार सांसद चुने गए थे। इसके बाद दो हज़ार चार और दो हज़ार नौ में कांग्रेस के टिकट पर सुबोधकांत सहाय चुनाव जीते थे। इसके बाद दो हज़ार चौदह में बीजेपी के टिकट पर रामटहल चौधरी और दो हज़ार उन्नीस में संजय सेठ जीतकर lok sabha पहुंचे थे। तो लगातार चार बार जो है वो बीजेपी के सांसद चुने गए थे और इसी के साथ साथ बीजेपी का दबदबा जो है वो ranchi lok sabha seat पर लगातार बरकरार है। इसलिए हम कहते हैं कि ranchi lok sabha seat जो है वो भाजपा के लिए एक तरह से अभेद किला बना हुआ है। मतलब भाजपा जो है वो ranchi lok sabha seat पर हमेशा ही मजबूत दिखाई देती है। हालांकि दो हज़ार चार और दो हज़ार नौ में सुबोधकांत सहाय जीतने जीत गए थे, लेकिन उसके बाद से लगातार भाजपा इस सीट पर काबिज है। आपको बता दें कि क्या है मतदाता और सामाजिक समीकरण ranchi lok sabha seat का, आखिर कितने मतदाता है ranchi lok sabha seat में और कितने लोग वोट करने जाते हैं वो भी आपको बता दें। तो आपको बता दें कि 2019 के आम चुनावों के आंकड़े के मुताबिक इस सीट पर मतदाताओं की कुल संख्या करीब उन्नीस पैंतीस हजार है और वहीं कुल आबादी करीब 28 लाख थी। आपको ये भी बता दें कि 2019 का जो चुनाव का परिणाम रहा था वो कुछ इस तरह रहा था। विजेता संजय सेठ हुए थे जो कि भाजपा के हैं, उनको वोट मिला था सात लाख छः हज़ार आठ सौ अट्ठाईस और वोट का जो प्रतिशत था वो संतावन दशमलव इक्कीस प्रतिशत वोट जो है वो संजय सेठ को मिले थे। और इस चुनाव में 2019 के चुनाव में जो उप विजेता रहे थे, जो दूसरे नंबर पे रहे थे, वो थे subodhkantsahay। subodhkantsahay Congress party से ताल्लुक़ रखते हैं, कांग्रेस के टिकट पर 2019 का चुनाव लड़े थे, उनको वोट मिले थे चार लाख तेईस हज़ार आठ सौ दो और उनका जो वोटिंग प्रतिशत था वो था चौंतीस दशमलव तीन परसेंट। और जो कुल अंतर दोनों प्रत्याशियों के बीच में जो कुल अंतर निकल के सामने आया वो दो लाख तिरासी हज़ार चौबीस वोट का अंतर था। मतलब दो लाख तिरालीस हज़ार तिरासी हज़ार चौबीस वोट से जो है वो संजय सेठ 2019 का lok sabha chunav जीतकर lok sabha पहुंचे थे। तो हमने आपको मतदाताओं और सामाजिक समीकरण के बारे में भी बताया कि आखिर ranchi lok sabha seat का क्या है मतदाता और सामाजिक समीकरण। अब आपको हम बता दें कि ranchi lok sabha seat के लिए भाजपा जो है वो बहुत पहले से तैयारी कर रही है। आपको पता है कि झारखंड में भाजपा ने अपने सभी सीटों पर प्रत्याशी उतार दिए हैं, लेकिन जब तक हम ये खबर बना रहे हैं आपके लिए तब तक ये सीट जो है इंडिया गठबंधन में कांग्रेस को गई है। आप सभी को पता है कि झारखंड में कांग्रेस, जेएमएम, राजद मिलके चुनाव लड़ रही है। इसी के साथ साथ एक सीट भाज-, भाजपा को माले को भी गया है और इन पार्टी, ये सब पार्टी जो है वो मिलकर चुनाव लड़ रही है। ranchi सीट जो है वो कांग्रेस के खाते में गया है। आपको बता दें कि कांग्रेस ने अभी तक, जब तक हम ये खबर आपके लिए बना रहे हैं तब तक अपने उम्मीदवार की घोषणा ranchi lok sabha seat से नहीं की है। भाजपा तैयारियों में काफ़ी आगे है। भाजपा के तरफ से काफ़ी पहले ही उम्मीदवारों की घोषणा कर दी गई थी, लेकिन कांग्रेस के तरफ से इस सीट के लिए जब तक हम ये खबर आपके लिए बना रहे हैं तब तक उम्मीदवार की घोषणा नहीं की गई है। अब ये देखना है कि आखिर जब 25 मई को ranchi में चुनाव होंगे तो कौन जीत दर्ज करता है, क्या संजय सेठ अपना इतिहास दोहराते हैं या फिर कांग्रेस के प्रत्याशी को जीत मिलती है, ये तो अभी भविष्य के गर्भ में है। हमने आपको ranchi lok sabha seat का संपूर्ण इतिहास और भूगोल भी बताया कि आखिर ranchi lok sabha seat का क्या है इतिहास और क्या है भूगोल। इसी तरह के खबरों में बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।